हलो दोस्तों मैं हूँ सविता विल्कम तू माई चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं हरीमेज का अचार जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं बहुत टेस्टी होता है खाने में एक वार आप ट्राइ जरू करिएगा और कमेंट करके बताईएगा तो चलिए हम फटा पर से सु चार कर लिया और यह कटा हुआ एक प्याज है इन में से यह जो हमारी मसाले है इनको हम हलका रोस्ट करेंगे एक मिनिट के लिए बस हलका सा इनको गरम करना है बहुत जादा रोस्ट करना है इसको हलका सा रोस्ट करने के बाद इसको हम ठंडा कर लेंगे ठंडा करने के अब इसके बाद अभी हम इसमें जो लासून और प्याज है और यह है खटाई एक चमच और यह है नमक थोड़ा जाला रहेगा इन सब को डाल करके हम दुबारा से इसको हम ग्राइंड करेंगे यह हो गया हमारा मसाला रेडी बहुत तेस्टी मसाला बनता है यह एक बार आप जरूर करिएगा और यह है बड़ी हारी मिर्च जिसको हमें 20-30 लगा लिया है अपने सबी मिर्च में चीरे लगा लिया है अभी इन ईन मसालों को लिते हमें भाड लिया है अच्छे से इसको अगर बОर लेंगे बाहर की मसाली इसको भडा देंगे अभी हम कराई में तेल ग देखें तेल करम हो गया है अभी हम इसमें मेच को डाल करके लो फ्लेम पर इसको हम पकाएंगे करके और एक एक मिनट पे इसको चेक करते रहेंगे इसको पलटते रहेंगे ताकि ये चारो तरफ से अच्छे से पक जाए ये जो अचार है इसको हम अगर दाल के साथ खाते हैं तो बहुत टेस्टी होता है इसको हम दाल मिक्स करके भी रोटी के साथ खा सकते हैं ये वारा आप मेरे तरीके से बना करके देखिएगा बहुत टेस्टी होता है और कमेंट करके जबर बताएगा कि मेरी ये वीडियो आप कैसी लगी अगर अच्छी लगे तो मैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरी वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा